हेलो फ्रेंड्स, आज हम restaurant style आलू प्याज की एकदम मज़ेदार चटपटी सब्ज़ी बनाकर तैयार करेंगे। बहुत ही आसानी से और झटपट से बन जाती है। आइए इसे बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने आलू और प्याज को टू पीसेस में कट करके अच्छे से धो लिया है। अब हम एक कुकर में मस्टर्ड ऑयल लेंगे और साथ ही में दो से तीन स्पून इसमें घी भी ऐड करेंगे और इन्हें अच्छे से गर्म होने देंगे। जब ये अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसमें आलू और प्याज को ऐड कर देंगे और साथ में थोड़ा सा नमक और हल्दी पाउडर भी इसमें ऐड कर देंगे। नमक डालने से क्या होता है कि आलू है वो खाते वक्त फीके फीके नहीं लगते हैं, उनमें अच्छा टेस्ट आ जाता है। यहाँ पर हमें आलूओं को ओनली फिफ्टी परसेंट ही कुक करना है। जब तक हमारे आलू तैयार हो रहे हैं तब तक हम एक मिक्सर जार में तीन टमाटर को कट करके ले लेंगे और साथ ही में एक इंच अदरक का टुकड़ा, चार पाँच लहसुन की कलियाँ और एक प्याज को कट करके ले लेंगे और इन सबको एक बार ग्राइंड कर लेंगे। यहाँ पर हमारे टमाटर प्याज अच्छे से पिस गए हैं और इधर आलू भी हल्के सॉफ्ट हो गए हैं। इन सबको हम बाहर निकाल लेंगे। अब इसी गरम ऑयल में हम तेज पत्ता, दालचीनी, चार पाँच काले मिर्च, दो लौंग और एक हरी इलायची और साथ ही में जीरा ऐड करेंगे और लगभग एक पिंच हींग, चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और तीन चौथाई चम्मच लाल मिर्च का पाउडर इसमें ऐड कर देंगे और टमाटर प्याज के मिक्सचर को भी इसमें ऐड कर देंगे और एक बार इनको मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हम इसे तब तक कुक करेंगे जब तक कि इस ग्रेवी से ऑयल सेपरेट नहीं हो जाए या फिर जो ग्रेवी है वो बिल्कुल थिक नहीं हो जाए। यहाँ पर आप देखेंगे कि ग्रेवी बिल्कुल थिक हो गई है। अब हम इसमें तीन से चार चम्मच दही ऐड करेंगे और इसे भी लगातार चलाते हुए दो से तीन मिनट के लिए कुक कर लेंगे और दो मिनट के बाद हम इसमें घर की फ्रेश मलाई ऐड करेंगे। यहाँ पर मलाई भी हमने तीन से चार चम्मच ही ली है। एक बार मिक्स करने के बाद इसे भी दो से तीन मिनट के लिए कुक होने देंगे। तीन मिनट के बाद आप देखेंगे कि ग्रेवी से ऑयल सेपरेट हो गया है। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और एक बार पानी को ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर देंगे और साथ ही में अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हम इसमें नमक भी ऐड कर देंगे और नमक को भी मिक्स कर देंगे और आलू और प्याज जिन्हें हमने फ्राई करके रखा था उन्हें इसमें ऐड कर देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सब्ज़ी अभी थोड़ी गाढ़ी लग रही है, हम इसमें पानी ऐड कर देंगे, साथ में थोड़ी सी कसूरी मेथी भी इसमें डाल देंगे। एक बार सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और कुकर का ढक्कन लगाकर मीडियम फ्लेम पर हम इसमें दो विसिल ले लेंगे और प्रेशर निकल जाने के बाद ही हम कुकर को खोलेंगे। यहाँ आप देख सकते हैं कि कितनी बढ़िया सब्ज़ी बनकर तैयार हुई है। ये देखने में जितनी अच्छी लग रही है उससे कहीं ज़्यादा खाने में भी टेस्टी है। एक बार आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। बाय फ्रेंड्स, हम फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.